Hello guys, welcome to in this channel. इस वीडियो में हम छत्तीसगढ़ के cgpsc exam के लिए भारत के सामान्य ज्ञान से संबंधित 20 महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आए हैं। It would be very helpful for your exam. So guys please stay with till the end of the video and if you are new in this channel please subscribe to my channel. और आपको मेरे पिछले एक महीने के सभी 30 वीडियो के pdf file चाहिए तो आप इस नंबर पर व्हाट्सअप करके नाइन्टी नाइन रुपीज़ में एक साथ प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न देखते हैं। देखिए, बौद्ध संघ में प्रवेश को क्या कहा जाता है, क्या कहा जाता था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो बौद्ध धर्म है उस बौद्ध धर्म के जो बौद्ध संघ है उसमें प्रवेश को क्या कहा जाता था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, उपसंपदा। क्या कहा जाता था? बौद्ध धर्म के बौद्ध संघ में सम्मिलित होने को उपसंपदा कहा जाता है। इसके बारे में और देख लेते हैं। बुद्ध ने अपने सर्वाधिक उपदेश कौशल देश की राजधानी श्रावस्ती में दिए थे। बौद्ध संघ में सम्मिलित होने के लिए न्यूनतम आयु 15 वर्ष थी, यह भी याद रखेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। योगाचार या विज्ञानवाद के प्रतिपादक थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। योगाचार या विज्ञानवाद बोलते हैं जिसे, विज्ञानवाद के प्रतिपादक कौन थे? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मैत्रेयनाथ। कौन थे? मैत्रेयनाथ योगाचार के प्रतिपादक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और औरंगजेब ने किसको शाही बात उज जमानी की उपाधि प्रदान की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मुगल शासन से संबंधित एक क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। क्या पूछा गया इसमें? औरंगजेब ने किसको शाही बात उज जमानी की उपाधि प्रदान की थी? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जहां आरा को। ओके, जहां आरा को औरंगजेब ने शाही बात उज जमानी की उपाधि प्रदान की थी। इसके बारे में और रिलेटेड क्वेश्चन देख लेते हैं। औरंगजेब के गुरु मीर मोहम्मद हाकिम थे, यह भी याद रखेंगे। औरंगजेब ने अलमागीर की उपाधि, आलमगीर की, सॉरी, औरंगजेब ने आलमगीर की उपाधि धारण की थी। ओके, फ्रांसीसी यात्री फ्रांसकोइस बर्नियर इनके चिकित्सक थे, यह भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से कौन अकबर के दरबार में चित्रकार नहीं था? क्या बोला गया है? इनमें से कौन अकबर के दरबार में चित्रकार नहीं था? कौन नहीं था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कल्याण दास। बाकी बचे दसवंत, बसावन, अब्दुल रसमत, ये सभी अकबर के दरबार के प्रमुख चित्रकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राम प्रसाद बिस्मिल का नाम किससे संबंध है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इन षड्यंत्र केस में से राम प्रसाद बिस्मिल का नाम किस षड्यंत्र केस से सम्मिलित है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, काकोरी षड्यंत्र केस, जिसे जिसे काकोरी कांड के नाम से भी जाने जाते हैं। इसके बारे में देख लेते हैं। 9 अगस्त 1925 को रेलगाड़ी से सरकारी खजाने को काकोरी स्टेशन में लूट लिया गया था। इसके, इसे काकोरी कांड के नाम से जाना जाता है। ओके, इसमें सम्मिलित प्रमुख नाम राम प्रसाद बिस्मिल और देख लेते हैं राजेंद्र लाहिड़ी, रोशन सिंह, अशफाक उल्लाह खां, ये सभी थे। इन सभी के नाम याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेशनल प्लानिंग कमेटी का गठन किया गया। कब किया गया और किसके द्वारा किया गया? नेशनल प्लानिंग कमेटी का गठन किसके द्वारा किया गया? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जवाहरलाल नेहरू के द्वारा नेशनल प्लानिंग कमेटी की गठन की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हीरे के उत्पादक राष्ट्रों को बढ़ते क्रम में लगाएँ। क्या दिया, क्या बोला गया है? इस पाँच में से हीरो के उत्पादक राष्ट्र को बढ़ते क्रम में लगाएँ। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। सबसे पहले आता है अंगोला, उसके बाद घाना, फिर कांगो, बेल्जियम और थर्ड में दक्षिण अफ्रीका। ये सभी बढ़ते क्रम में है हीरे के उत्पादक राष्ट्र। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सदाबहार वन पाए जाते हैं। ओके, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन किस रीजन में पाए जाते हैं? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, विषुवतीय क्षेत्र, इक्वेटोरियल रीजन में। ओके, इक्वेटोरियल रीजन में सदाबहार वन पाए जाते हैं। इसके बारे में देख लेते हैं, सदाबहार वन में हर समय लगभग हरियाली रहती है। भारत में सदाबहार वन पश्चिम की घाटियों में पाए जाते हैं। इस वन में औसत 175 सेंटीमीटर वर्षा होती है। यह भी याद रखेंगे, 175 सेंटीमीटर वर्षा औसत होती है इस रीजन में। Okay, equatorial region. Next question देखते हैं, देखते हैं केंद्र में द्वैध शासन किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, केंद्र में बोला गया है, केंद्र में द्वैध शासन किस अधिनियम के द्वारा स्थापित किया गया? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, भारत सरकार अधिनियम 1935। ओके, भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा केंद्र में द्वैध शासन अधिनियम पारित किया गया। इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए, भा-, 1919 भारत शासन अधिनियम द्वारा प्रांतों में द्वैध शासन प्रणाली का प्रवर्तन किया गया था। किसमें? प्रांतों में। लेकिन इसे 1935 में भारत सरकार अधिनियम द्वारा समाप्त कर दिया गया और 1935 में द्वैध शासन अधिनियम पारित की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मिनर्वा मिल्स के मामले में उच्चतम न्यायालय ने अपने किस मुकदमे में दिए गए फैसले की पुष्टि की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो मिनर्वा मूल मिल्स का मामला हुआ था उसमें उच्चतम न्यायालय ने अपने किस मुकदमे में दिए गए फैसले के जरिए अपनी पुष्टि की थी या किस मुकदमे में दिए गए फैसले के अनुसार इसमें फैसला सुनाया था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, केशवानंद भारती मुकदमा। ओके, केशवानंद भारती मुकदमा के मुकदमा में जो फैसला सुनाया गया था उसी के तथ्य पर या उसी को आधार मान के मिनर्वा मिल्स के ऊपर फैसला सुनाया गया। इसके बारे में देख लेते हैं, मिनर्वा मिल्स बनाम भारत संघ का मामला जो कि 1980 में हुआ था, इस पर फैसला केशवानंद भारती के केशवानंद भारती के निर्णय को ध्यान में रखकर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में संसदीय प्रणाली की सरकार है क्योंकि, क्या बोला गया है? भारत में संसदीय प्रणाली की सरकार है क्योंकि, क्योंकि इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है। ओके, इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत पूछे जाएँगे। मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है, इसलिए भारत में संसदीय प्रणाली की सरकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, व्यय का अनुमान किस रूप में भारतीय संसद के समक्ष रखा जाता है? क्या बोला गया है? जितने भी भारत सरकार के द्वारा आय व्यय का अनुमान होता है वो सभी व्यय का अनुमान भारतीय सांसद के समक्ष रखा जाता है किस रूप में? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अनुदान का अनुरोध के रूप में भारतीय व्यय का अनुमान रखा जाता है। ओके, अनुदान का अनुरोध इस, इसके रूप में अनु, व्यय का अनुमान रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बजट एक लेख पत्र है। क्या बोला गया है? बजट एक लेख पत्र है जो किसके अंतर्गत आती है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सरकार की राजकोषीय नीति के अंतर्गत आती है बजट, जो कि एक लेख पत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान में बंदी प्रत्यक्षीकरण की रिट जारी करने की शक्ति किसमें निहित है? क्या बोला गया है? भारतीय संविधान में जो बंदी प्रत्यक्षीकरण है उसमें रिट जारी करने की शक्ति किसमें निहित है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उच्च न्यायालयों और उच्चतम न्यायालय दोनों में। ओके, उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय दोनों में बंदी प्रत्यक्षीकरण के ऊपर रिट जारी, जारी करने की शक्ति प्रदान है। देखिए यह क्या है, यह एक प्रकार का कानूनी आज्ञा पत्र है जिसे रिट कहते हैं, जिसके द्वारा किसी गैर कानूनी कारणों से गिरफ्तार व्यक्ति को क्या मिलती है, रिहाई मिलती है। इसमें उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालय के द्वारा रिहाई मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से पंचायती राज पर अशोक मेहता की अनुशंसा नहीं है? जो अशोक मेहता ने पंचायती राज के ऊपर अनुशंसा दी थी उसमें से निम्न में से कौन सी अनुशंसा या कौन सा विषय नहीं है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, त्रिस्तरीय व्यवस्था का निर्माण। ओके, त्रिस्तरीय व्यवस्था का निर्माण अशोक मेहता की अनुशंसा में नहीं थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय आय में निम्नलिखित में से किसको सम्मिलित नहीं किया जाता है? जो अपने देश का राष्ट्रीय आय है उसमें से निम्नलिखित में से किसे सम्मिलित नहीं किया जाता? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, भूमि का विक्रय। भूमि के विक्रय में जो धन अर्जित होते हैं उसे राष्ट्रीय आय के अंतर्गत नहीं रखा गया है। बाकी बचे एक फर्म का विक्रय, कर्मचारियों का वेतन, सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र के निर्यात, ये सभी भारतीय आय के अंतर्गत सम्मिलित किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आर्थिक विकास सामान्यतः युग्मित होता है। जो आर्थिक विकास है वो सामान्यतः किसमें युग्मित है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, किसमें? स्फीति में, इन्फ्लेशन में। ओके, आर्थिक विकास स्फीति के साथ होती है। स्फीति क्या होती है? इसका अर्थ होता है वृद्धि। ओके, मुद्रा स्फीति में जब किसी अर्थव्यवस्था में सामान्य कीमत स्तर लगातार बढ़े और मुद्रा का मूल्य कम हो जाए, यह होता है मुद्रा स्फीति। यह गणितीय आकलन पर आधारित एक अर्थशास्त्रीय अवधारणा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रेड फ्लैग भारत और निम्न में से कौन से एक देश के बीच हुए संयुक्त अभ्यास का नाम है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रेड फ्लैग भारत और कौन से देश के बीच हुए अभ्यास, संयुक्त अभ्यास का नाम है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अमेरिका के बीच। ओके, अमेरिका और भारत के बीच हुए संयुक्त अभ्यास का नाम रेड फ्लैग रखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सुमेलित कीजिए सूची वन को सूची टू से। सूची वन में क्या है? अंतर्राष्ट्रीय दिवस, और सूची टू, सूची टू में क्या है? उनकी तिथि। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। देखते, देख लेते हैं, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाई जाती है? पाँच जून को, और विश्व जनसंख्या दिवस ग्यारह जुलाई, विश्व वानिकी दिवस इक्कीस मार्च और विश्व तंबाकू दिवस इकतीस मार्च को। सो गाइस, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.